Hello दोस्तों, आज का हमारा Topic है little picard theorem, जो कि एक डिमांडिंग थ्योरम है। भाई मनोज कुमार द्वारा यह डिमांड किया गया कि सर हमें इस थ्योरम पर वीडियो चाहिए, सो हमने इस Topic पर वीडियो बनाए हैं। तो चलिए देखते हैं इस थ्योरम का statement. Let f be a entire function that omit two value 0 and 1, then f is a constant. हम लोग लेट कर रहे हैं कि f एक क्या है, इंटायर फंक्शन है जो 0 और 1 के वैल्यू को क्या करता है, ओमिट करता है। तो जो f रहता है वो क्या हो जाता है, कांस्टेंट हो जाता है। कहने का मतलब ये है कि जब f को हम कोई इंटायर फंक्शन ले लेते हैं तो यदि इस ऐसा लेते हैं तो जो 0 और 1 है उसे ओमिट कर क्या हो जाता है, f एक कांस्टेंट वैल्यू बन जाता है। तो चलिए देखते हैं इसका प्रूफ कैसे करते हैं। तो suppose f z not equal to a and f z not equal to b for all z। हम लोग ये सपोज कर रहे हैं कि जो एफ जेड किस पे, ए पे इक्वल नहीं है और एफ जेड जो बी पर भी इक्वल नहीं है, इसके लिए फॉर ऑल जेड के लिए। Then the function defined by, अब हम इसके लिए एक फंक्शन डिफाइन कर रहे हैं, वो फंक्शन लेते हैं हम लोग f0 equal f z minus a upon b minus a। The function f omit two value 0 and 1, क्योंकि हम लोग स्टेटमेंट में पहले कह चुके हैं कि जो f है वो 0 और 1 को क्या करते हैं, ओमिट कर देता है, मतलब छोड़ देता है। So assume that the given entire function f, तो हम लोग अज्यूम कर रहे हैं कि जो दिया गया इंटायर फंक्शन है वो क्या करेगा, और 1 और 0 I means 0 और 1 को क्या कर देगा, ओमिट कर देगा। कहने का मतलब फिर ये हो जाता है कि जो f z not equal to 0, मतलब एफ जेड 0 पर इक्वल नहीं होगा और साथ ही जो एफ जेड है वो 1 पर भी इक्वल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जो इंटरवल्स हैं ए बी वो किस में है, 0 और 1 में है। Then we have a entire function g। अब हम इसके लिए अलग से इंटायर फंक्शन ले रहे हैं, कौन सा, g, such that g c containing on a disc of radius 1।
Means जो GC है कंटेन कर रहा है एक डिस्क रेडियस किसको, 1 को। Now if f is a not a constant function, अब हम ये एज्यूम कर रहे हैं, ये लेकर चलेंगे कि ये कांस्टेंट नहीं है और हमें प्रूफ क्या करना है कि f constant है। Then g is also not constant. We say that a point z0 with g dash z0 not equal to 0। अब हम g dash के डिफरेंशियल में लेंगे तो ये भी not equal होगा किस पे, 0 पे। अब हम कुछ देर के लिए सपोज कर रहे हैं कि z equal 0, हम लोग z0 को क्या ले रहे हैं कि z0 को 0 के इक्वल ले रहे हैं। तो हम लोग अब सपोज कर रहे हैं कि g dash 0 not equal to 0, then इसके लिए एक फंक्शन हो जाएगा g b bracket 0 r containing a disc of radius L r modulo z g dash 0। Means हम इसके लिए रेडियस क्या लिए थे 1, तो इसके लिए हम लोग अब रेडियस डिफाइन कर रहे हैं कि L r modulo g dash 0 है। सो आगे हम राइट कर रहेंगे कि if we choose a r sufficiently large, अब हम लोग ये चूज कर रहे हैं कि जो r है वो क्या है, सफिशिएंटली है, because जो दिया गया क्या है कि GC है does not contain a disc of radius 1, क्योंकि वो GC radius 1 पर कंटेन नहीं कर रहे हैं, which is a contradiction, क्योंकि इसमें एक विरोधाभास हो रहा है। सो we write, हम लोग कह सकते हैं कि we conclude that must f must be a constant. इस प्रकार हम लोग लेके क्या चले थे कि f constant नहीं है, लेकिन अंत में क्या आ जाता है कि f constant हो जाता है। सो हमें यही चाहिए था। सो ये क्या हो जाता है, प्रूफ हो जाता है। अब इस पर एक लेमा भी है जो एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, तो चलिए इस लेमा को भी देख लेते हैं साथ में, ताकि आपको जब एग्जाम में आए तो ये भी कर ले। सो देखते हैं लेमा क्या कहता है। Let G be a simply connected region and let f be an analytic function defined in G। हम लोग अब ये कह रहे हैं कि G एक सिंपली कनेक्टेड रीजन है जो f एक एनालिटिक फंक्शन है, क्योंकि हम लोग f को हमेशा क्या लेते आ रहे हैं कि f क्या है, एक एनालिटिक फंक्शन है। तो डिफाइन इन G, हम लोग G में f को एनालिटिक फंक्शन डिफाइन कर रहे हैं।
That does not assume that value 0 और 1। और हम लोग इसके पहले जो स्टेटमेंट में क्या बोले थे कि हाँ 0 और 1 को अज्यूम नहीं कर रहे हैं, तो इसमें भी क्या करेंगे, 0 1 को अज्यूम नहीं कर रहे हैं। This is an analytic function g। अब इसके लिए कोई दूसरा एनालिटिक फंक्शन हम लोग क्या ले लेते हैं, g, और उसे भी डिफाइन कर देते हैं किसमें, g में। तो हम लोग का एक फंक्शन प्राप्त हो जाता है। वो कौन सा फंक्शन है कि f z equal minus x p, इसको बोलते हैं एक्सपेंशन। कर्ली ब्रैकेट लगा देंगे, i phi cos h 2 g z, इसको फंक्शन के रूप में लिखेंगे। जो क्या हो रहा है, g z belongs to G, और जो z है उसको किस में बिलोंग करना चाहिए, जी में। सो चलिए चलते हैं इसके प्रूफ की ओर। तो प्रूफ कैसे करेंगे, तो it is a given that f is a analytic। हम लोग ये कह रहे हैं कि f analytic function है जो किस में डिफाइन है, जी में, है ना। तो that does not assume that 0 1, क्योंकि पहले भी कह चुके हैं और अब भी कहते हैं कि वो क्या कर रहे हैं, 0 और 1 को अज्यूम नहीं कर रहे हैं। Since f z not equal to 0 for any z in G, या इसी को कह सकते हैं कि z किसमें बिलोंग कर रहा है, जी में। So therefore this is a branch H for log f z। अब हम इसके लिए एक ब्रांच चूज कर रहे हैं, कौन सा, कि h एक हम लोग का ब्रांच है, किसके लिए, कि for z log f z के लिए डिफाइन इन जी, और उसे भी हम लोग डिफाइन करें किसमें, जी में। तो हम लोग इसे राइट करेंगे कि एक्सपेंशन एच जेड फंक्शन के रूप में लिखेंगे कि expansion J h z equal f z, f z को हम लोग एक्सपेंशन एच जेड के इक्वल ले ले रहे हैं। अब इसे हम लोग देंगे इक्वेशन नंबर फर्स्ट, राइट करेंगे इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब हम एक फंक्शन लेट कर रहे हैं कि f z equal h z upon 2 pi iota, किसके लिए, फॉर ऑल जेड के लिए। Thus if f z 0 equal n, अब हम जो फंक्शन एफ जेड 0 लिए हैं वो किसके तक है, एन तक है। फॉर सम इंटीजर एन, और कुछ इंटीजर कौन सा है वो एन है। तो then we write, हम लिखेंगे इसको f z 0 equal expansion h z 0 expansion bracket 2 pi I f z 0, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई, तो एक्सपेंशन 2 पाई आई इन। अब इसका जो मान होता है वो किसके इक्वल होता है, 1 के, इसलिए हम राइट करेंगे 1।
Which can not happen because f does not assume that the value 1, क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं, 0 और 1 के वैल्यू को अज्यूम तो नहीं कर रहे हैं, इसलिए 1 के लिए भी अज्यूम नहीं करेंगे। Hence f does not assume any integer value, इसलिए हम f के कोई भी इंटीजर वैल्यू, कोई भी वैल्यू को हम लोग नहीं मान सकते, अज्यूम नहीं कर सकते। Again since f can not assume that the value 0 1, इसलिए हम 0 1 को भी अज्यूम नहीं कर सकते। It possible to define, यदि पॉसिबल हो तो हम लोग डिफाइन कर रहे हैं h के लिए कि h z equal root over f z minus root f z minus 1, इसे देंगे equation number 2। The define of h, अब h के लिए डिफाइन करेंगे और दिखा देंगे क्या कि h z not equal to 0 for any z, मतलब z के लिए हम ये कह रहे हैं कि ये 0 इक्वल नहीं होगा किसमें, z में। So that it is a possible to define a branch g of log h in G। अब यदि पॉसिबल हो तो हम लोग दिखा दे रहे हैं कि जो ब्रांच g है वो log h किस में है, g में है। तो hence cos h 2g plus 1 equal 1/2 bracket कर देंगे e to the power 2g plus e to the power minus 2g plus 1। अब इसके पावर दोनों में से 2 को हम लोग क्या कर देंगे, कॉमन कर देंगे पावर को, तो ये हो जाएगा। और e to the power e g किसके इक्वल होता है, h का, तो बस कुछ नहीं किए हैं, इसके जगह में h बस रख दिए हैं। ये क्या हो जाता है, माइनस में है तो ये हर में लिखा जाएगा कि 1/h, ये जस के तस। फिर आगे h plus 1/h को हम लोग अब राइट करेंगे कि root f minus root f minus 1 plus 1 upon root f minus root f minus 1। अब बस क्या करेंगे कि इसके इसके साथ और इसके इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये रूट से रूट क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, और इसके 1 के साथ 1 और हर का फिर हर के साथ। अब इसको हम लोग कुछ नहीं किए हैं, बस इसका प्रसार किए हैं फार्मूला से कि a minus b का फार्मूला क्या होता है, a minus b का होल स्क्वायर का a square plus b square minus 2ab। अब इससे हम लोग प्रसार किए हैं तो देखो इधर इस रूट में है, इसका वर्ग बनेगा तो क्या हो जाएगा, रूट कैंसिल हो जाएगा तो ये बच गया, प्लस f minus 1 का भी रूट हट जाएगा तो f minus 1 minus 2 root f dot root f minus 1 और ये प्लस 1 का फिर प्लस 1 अपान में जो लिखे हैं उसको फिर से राइट कर देंगे। अब फिर आगे इसको ओपन कर देंगे अब बाहर से, तो ये f f दोनों जुड़ जाएगा तो 2f हो जाएगा, और ये minus 2 root over f dot f ये हो गया अपान हर का फिर root f minus root over f minus 1। अब इसमें क्या करेंगे कि 2f को हम लोग कॉमन कर रहे हैं, 2f को हम लोग 2 रूट f को कॉमन करेंगे, है ना, सॉरी 2 रूट f को कॉमन करेंगे तो इसमें से निकल जाएगा ये बचेगा क्या, root f minus root over f minus 1, तो दोनों क्या हो जाएगा कैंसिल, तो बचेगा 2 रूट f। तो इसे हम लोग इक्वेशन नंबर 3 राइट करते हैं। सो that from equation 3 से, अब इस इक्वेशन 3 से हम लोग राइट करेंगे कि cos h 2g plus 1 equal 1/2 root 2 1/2 bracket 2 root f का स्क्वायर रहेगा 1/2। अब इसको हम लोग स्क्वायर है तो ये सीधा क्या हो जाएगा 2 का 4 और ये रूट कैंसिल हो जाएगा f, 2 से 2 मतलब 2 से 4 कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या 2f। अब f equal क्या रखे हम लोग कि h अपान 2 पाई आई, तो इसके जगह में हम लोग राइट कर देंगे ये 2 से 2 क्या हो जाएगा कैंसिल, बचेगा h अपान पाई आई, तो ये h अपान पाई आई। सो आगे हम लोग राइट करेंगे
देखिए हाँ।
cos 2gh plus 1 equal h upon pi I, h is equal to pi I common, इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो cos h 2g plus 1 पाई के साथ पाई आई के साथ इसका भी और इसके दोनों के साथ गुना हो जाएगा तो ये इतना हो जाएगा। लेकिन हम लोग गिवन कर रहे हैं या दिया है हम लोग को क्वेश्चन में कि f equal e to the power h, हमें दिया है लेमा में क्या दिया है कि f is equal to e to the power h, so f is equal to e to the power pi I cos h 2g plus pi I, क्योंकि हम लोग h का जो ये वैल्यू है उसको बस रख दिए हैं। अब f is equal to expansion p pi I cos h 2g plus pi I, f is equal to expansion I pi cos h 2g plus pi I, pi I के लिए अब हमें केवल प्रूफ क्या करना है इतना बस, तो f is equal to expansion pi I cos h 2g but given by function z। अब z के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, फंक्शन ले रहे हैं, तो क्यों, क्योंकि हमारे जो स्टेटमेंट हैं या उसके लेमा के जो स्टेटमेंट हैं उसमें फंक्शन के रूप में दिया, तो इसके लिए दोनों के लिए हम लोग फंक्शन ले लिए हैं z, तो राइट कर देंगे f z is equal to expansion curly bracket I pi cos h 2g h. So complete proof by lemma इसके लिए, और ये भी for z belongs to G के लिए। Thanks for watching.